बोलिए।
देखो, ये जो धर्म के ठेकेदार है ना उत्तर प्रदेश वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार, हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी, हम ठेकेदार नहीं हम नहीं नहीं, हम समाज के लिए काम करते हैं, धर्म धर्म जाति को हम इन्वॉल्व नहीं करना चाहते।
आप लोग धर्म के ठेकेदार नहीं है? वोट जिहाद की बात तो आपने करी थी, वोट जिहाद करवाकर
मेरा सिर्फ ये कहना है कि ये जो धर्म का एपिसेंटर जो आपने बनाने का, जो भारतीय जनता पार्टी का राजनीतिक इवेंट हुआ था अयोध्या से पूरे देश को बांटने का, और अयोध्या की जनता ने, हिंदू मुसलमानों ने,
अयोध्या से पूरे देश को बांटने का।
भारतीय जनता पार्टी ने एपिसेंटर बनाया कि वहां से इस देश को पॉलिटिकली बांटा जाए। अयोध्या की जनता ने उसको नकार दिया, पूरे हिंदुत्व के प्रोजेक्ट को नकार दिया। मैं ये कह रहा हूं।
आपत्तिजनक शब्द यूज किया, अयोध्या प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट की कौन सी बात है? ये तो आस्था का विषय है। और डिवाइड कौन कर रहा है? जो तुष्टिकरण करता है वो डिवाइड करता है। congress के मैनिफेस्टो में अगर पंद्रह बार माइनॉरिटी वर्ड लिखा है तो तुष्टिकरण कौन कर रहा है? आप डिवाइड कर रहे हो।
राजेश राजेश गुप्ता, क्या आपको लगता है जो आपके सहयोगी, क्योंकि india alliance के पार्टनर ने बोला, आप उस बात से एग्री करते हैं, अयोध्या नाम का प्रोजेक्ट BJP ने चलाया और देश को डिवाइड करने की कोशिश करी, do you agree to it?
देखिए देखिए अमीश भाई, क्या होता है कभी कभी जैसे आपने एक लाइन पकड़ी, जैसे उस बच्चे ने लाइनें चुना दी चार, देखिए एक इंडिविजुअल क्या कहता है और क्या कहना चाहता है उसमें अंतर हो सकता है। जैसे शक्ति के ऊपर बड़ी बहस हुई थी कि rahul gandhi जी ने कह दिया हम शक्ति के खिलाफ हैं, और एक institution as a party BJP क्या चलाती है वो ट्विटर और फेसबुक खोल के देख लो। जो अभी रोहन भाई ने कहा मुझे बहुत अच्छा लगा, रोहन भाई ने कहा कि सबको साथ लेके चलना चाहिए, हम यही तो कह रहे हैं। माइनॉरिटी सर सिर्फ मुस्लिम्स नहीं होते, जैन भी माइनॉरिटी में आते हैं, बुद्धिस्ट भी माइनॉरिटी में आते हैं, क्रिश्चियन भी आते हैं, बहुत लोग आते हैं।
लेकिन बात जैनों और बुद्धों की तो कोई करता ही नहीं है, ये क्रिश्चियंस की भी नहीं करता।
नहीं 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 ऐसा नहीं है, सुनिए मेरे भाई, में भाई अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई, ऐसा नहीं है।
माइनॉरिटी के नाम पर इस देश की, इस देश में सिर्फ एक ही कौम दिखाई देती है। समस्या यह है, सिखों की कोई बात नहीं करता। ये फैक्ट है सर, फैक्ट है, ये फैक्ट बता रहा हूं मैं आपको।
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मैं आपको फिर कह रहा हूं, आप क्या
सर, सर शाहबानो के लिए राजीव गांधी की सरकार ने फैसला पलटा था, शाहबानो के लिए।
सर
अगर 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 जूलियट होती तो बदला नहीं जाता, ये मैं साफ कह रहा हूं।
सुनिए, उसी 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 राजीव गांधी ने रामलला के ताले खोले थे, उसकी पर बात करते हो आप? आप नहीं कर रहे, ताले किसने खोले? खोले थे ना आप उसी चलो
और उसी और उसी राजीव गांधी की पार्टी ने संसद के परिसर में पीवी नरसिम्हा राव ने यह कहा था कि हम बाबरी मस्जिद को तामील करेंगे देश के सदन के अंदर खड़े होकर। यह भी सत्य है सर।
देखिए मेरी बात सुनिए, अगर आप, मैं आपको बार बार कह रहा हूं, मेरा ये कहना है कि एक मैंडेट आया है, सरकार के पास में आया है, सरकार को मैंडेट देने का मतलब ये कतई नहीं होता कि जो मर्जी करते चले जाओ, इसलिए तो विपक्ष है।
जी नहीं, बिल्कुल जायज बात है।
सरकार का सबसे पहला काम है, बहुत अच्छी बात उन्होंने, एक सॉरी, एक बार मिश्रा जी ने कहा, मिश्रा जी ने कहा कि सारी की सारी पार्टी से बात करनी चाहिए, सब सारी पार्टी से सबसे पहले तो अपोजिशन है ना, अपोजिशन से बात करें, कैसे लेके आना है, हाँ सबसे मिलना चाहिए, सबसे मिलना चाहिए, बात करनी है, देश के आगे नई सरकार बनी है, नया आयाम लाना चाहिए।
तो क्या सदन में क्या होगा इस बारी? सदन सदन का सत्र आ रहा है, क्या होगा? तो kharge साहब से मिले पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर। जी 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 आखिरी आखिरी दस सेकंड, आखिरी दस सेकंड, कोई अपनी राय रखना चाहता है तो रख दे। ओके ओके, आप पीछे से कुछ कहना चाहते हैं, आप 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 कुछ कहना चाहते हैं, आप सवाल नहीं, अपनी बात को रख दीजिए, बोलिए क्या कहना चाहती है। खड़े होके, खड़े होके बोलिए।
मैं बोलना चाहूंगा
नहीं नहीं बोलिए, पहले मैडम को बोलने दीजिए फिर आप बोलिए। हाँ बोलिए बोलिए।
सवाल है हमारा। हाँ, हमारा सवाल ये है कि एक न्यूज़ आया था कि यूजीसी एनईटी का एग्जामिनेशन कैंसिल हो गया अकॉर्डिंग टू एजुकेशन मिनिस्टर। अब ये बताइए कि हम जो दो दो साल से तैयारी कर रहे हैं उस चीज़ का, अब क्या करेंगे, किस चीज़ का तैयारी करेंगे, किसी नई चीज़ में कैसे भिड़ेंगे?
ये अच्छा, ये बहुत बड़ा सवाल है। ओके ओके,
सर मेरा निष्कर्ष यही है कि सर आप लोग बोलते चालीस एक सौ चालीस करोड़ की जनता की आप बात करते हो, मणिपुर पे आज तक कुछ नहीं, लद्दाख में फुनसुक वांगडू इतने दिन बैठे रहे उसके ऊपर, धरना के ऊपर, अनशन छोड़ के 21 दिन तक, कहाँ थे सर?
पकौड़े तलो।
ओके, जवाब जवाब, रोहन गुप्ता जवाब, रोहन गुप्ता जवाब।
बिल्कुल जवाब देना चाहूँगा। मणिपुर पे पूरा सदन बुलाया गया, बिल्कुल।
आप ऑडियंस पे सवाल उठा रहे थे, ये ये आप खुद देखिए,
मैंने पर्टिकुलर सेगमेंट पे
देखिए
आपने आपने
उठाया,
बिल्कुल
उठाया था सवाल, इसलिए मैं
मैंने पर्टिकुलर
मेरी जवाब दे दूं।
बोल रहा हूं। ना
सेगमेंट पे उठाया।
उन्होंने कहा, देखिए
ना, ये उठाया आपने, इसलिए इसलिए ओके ओके बोल बिल्कुल
बोल अमित भाई, बोलने के तरीके में अंतर देखो,
देखिए
अच्छे से।
बोलने के तरीके में अंतर देखो।
नहीं तो कोई अब आप तरीका किसी का डिफाइन नहीं कर सकते।
ऐसे प्यार से मुझसे पूछ लो ना, आपको जो पूछना हूटिंग
रोहन गुप्ता बोलिए,
आप मणिपुर की बात कर रहे हैं, मणिपुर पे पूरा
थोड़ी करेंगे,
इसलिए हमें पता है, हम हर चीज प्रमाणित करते हैं,
सदन बुलाया गया, विपक्ष को मणिपुर पे पूरे सदन को बुलाया गया, विपक्ष को मौका दिया और विपक्ष ने वॉकआउट करके मणिपुर का अपमान किया।
हूटिंग नहीं करी बच्चे ने, पूछा है, पूछा मुझसे पूछ ले।
देखिए संसद है, सब चीज पे चर्चा होनी चाहिए।
लेकिन मणिपुर में शांति अभी भी नहीं है।
वापस बिल्कुल देखिए, और इसीलिए आज amit shah जी दो दिन पहले सबको मिलके, सबकी जिम्मेदारी है मिलके शांति बहाल करें।
जी जी ठीक है, बहुत
मेरा
पीएम जी कह
बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का।
एक ही काम कहना है।